जय हिंद, स्वागत है आप सभी का BA Semester Wala में। जी हाँ, आज की क्लास बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि आज के इस क्लास में आप लोग question paper देखने वाले हैं। किसका question paper सर जी? तो BA first year 1st semester sociology यानी समाजशास्त्र का ये question paper है। Question paper 2022-23 का है, तो 2024 एग्जाम, 2025 एग्जाम, 2026, 2027 एग्जाम के लिए भी यह मोस्ट इंपॉर्टेंट होगा, ठीक है। अच्छा, पेपर का नाम है आपके introduction to basic concept of sociology, ठीक है। चले स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। जब भी आप एग्जाम हॉल में बैठेंगे तो जहां आपके जो महत्वपूर्ण निर्देश दिए रहते हैं इसे ज़रूर पढ़ लीजिएगा, एक दो मिनट का समय निकाल के, ठीक है। चलें, इसमें पहला प्रश्न आपका पूछा गया है। अच्छा, इसके पहले मैं आपको बता देता चाहता हूं कि अगर आपके यूनिवर्सिटी से कोई भी अपडेट है, कोई भी न्यूज़ है, अगर जितने भी मैं क्लासेस कराता हूं उसका नोट्स और PDF बिल्कुल फ्री में पाना चाहते हैं, आपको एक भी पैसा नहीं देना है। Telegram Group JOIN कर लीजिएगा, ठीक है। उसमें वीडियो के ठीक नीचे आपको नोट्स और PDF सेंड कर दिए जाते हैं, ठीक है। तो वहाँ से डाउनलोड करके आप अपना रिवीजन भी करते रहेंगे और सारे नोट्स और PDF बिल्कुल फ्री में मिल जाएंगे, ठीक है। चलें स्टार्ट करते हैं दोस्तों। इसमें पहला प्रश्न आपका पूछा गया है, किनशिप ऑर्गेनाइजेशन इन इंडिया पुस्तक किसने लिखी है, बताइए। किनशिप ऑर्गेनाइजेशन इन इंडिया पुस्तक को इरावती कर्वे ने लिखा है। सी ऑप्शन आपका राइट है। बहुत ही फेमस पुस्तक है, ध्यान रखेंगे, सी ऑप्शन आपका राइट है। और यह जो question paper है दीनदयाल उपाध्याय गोरखपुर विश्वविद्यालय का यह question paper है, DDU university का, ठीक है। तो यह किसके लिए महत्वपूर्ण होगा? देखें, राजा महेंद्र प्रताप सिंह स्टेट यूनिवर्सिटी में आपका एग्जाम होने वाला है ऑब्जेक्टिव, माँ शाकंभरी यूनिवर्सिटी में आपका ऑब्जेक्टिव होने वाला है, और आपका मैं बता दूं डॉक्टर भीमराव अंबेडकर यूनिवर्सिटी में भी आपका ऑब्जेक्टिव होने वाला है। अच्छा, लगभग लगभग कुछ यूनिवर्सिटियां ऐसे हैं जहां पर ऑब्जेक्टिव होगा, जिनका लिखित एग्जाम है उनके लिए भी मैंने question paper सॉल्व कराया है। तो जा करके आप लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है प्लेलिस्ट का, सारे महासंग्राम रिवीजन क्लासेस और जो भी क्लासेस हैं आपके सारे मैंने इसी, अ, प्लेलिस्ट में दिया है। तो इस क्लास को अटेंड करने के बाद सारे क्लासेस आप लोग देख लेंगे, ठीक है। ऑब्जेक्टिव और लिखित दोनों मैंने, अ, आपके क्लासेस कराए हैं, तो ज़रूर देख लीजिएगा इस क्लास के बाद। चलिए, इसमें आपका दूसरा प्रश्न पूछा है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो इसमें तीन गलत होंगे और एक सही होगा। चलिए देखते हैं। देखिए, हम संस्थाओं के सदस्य हैं, क्या ये कथन सही है या गलत है? तो हम संस्थाओं के सदस्य नहीं हैं, ये गलत है। हम समितियों के सदस्य होते हैं, ठीक है। बी ऑप्शन आपका राइट है। चलिए, तीसरा प्रश्न आपका इसमें पूछा गया है, द्वितीयक समूहों को शीत जगत का नाम किसने दिया है? द्वितीयक समूहों को शीत जगत का नाम देने वाले जो विद्वान हैं लैंडिस हैं। बी ऑप्शन आपका राइट है।
प्रश्न नंबर चार आपका क्या पूछा गया है, निम्नांकित में से किसे भारत में समाजशास्त्र का जनक माना जाता है? देखिए भारत का समाजशास्त्र, भारतीय समाजशास्त्र का जनक किसे कहा जाता है? मैंने ये क्वेश्चन आपसे पूछा था, जीएस घुरिये को कहा जाता है, ठीक है। चले आपका ऑप्शन नंबर बी राइट है। चले प्रश्न नंबर पाँच आपका पूछा गया, ध्यान से देखेंगे, समुदाय सबसे छोटा ऐसा क्षेत्रीय समूह है जिसमें सामाजिक जीवन के सभी पहलू आ जाते हैं, किसने यह कथन दिया? तो यह कथन को किंग्सले डेविस ने दिया था। सी ऑप्शन आपका राइट है प्रश्न नंबर पाँच का। प्रश्न नंबर छः आपका पूछा गया है, कौन सी विशेषता समुदाय से संबंधित नहीं है? देखिए निश्चित स्थानीयता ये आपकी समुदाय से संबंधित होता है, सामुदायिक भावना भी आपका समुदाय से संबंधित होता है, सामान्य जीवन भी आपका समुदाय से संबंधित होता है, लेकिन जो आपका वॉलंटरी मेंबरशिप है यानी ऐच्छिक सदस्यता, ये आपके समुदाय से संबंधित नहीं होता है। डी ऑप्शन आपका राइट है। चलिए प्रश्न नंबर सात आपका क्या पूछा गया है, संस्था को परिभाषित किया गया है, तो संस्था को कार्य प्रणाली के स्थापित स्वरूप के रूप में दर्शाया गया है, ठीक है, परिभाषित किया गया है। ए ऑप्शन आपका राइट है। देखिए एग्जाम से पहले नवंबर दिसंबर में आपका अगले महीने से एग्जाम है, तो उसके पहले मैं आपको Mahasangram revision classes, question paper सब प्रोवाइड करा दूंगा, आपको चिंता करने की आवश्यकता नहीं है अगर आप BA Semester Wala के साथ जुड़े हैं तो, ठीक है। चले आठवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी समिति नहीं है? देखिए कॉलेज, समाज सुधार संगठन और राजनीतिक दल, ये तीनों समिति हैं, लेकिन गांव आपका समिति नहीं है, ठीक है। ए ऑप्शन आपका राइट है। ये मैंने मॉडल पेपर में भी आपको ये प्रश्न बताया था, ठीक है। चलें प्रश्न नंबर नौ आपको पूछा गया, निम्नलिखित में से किसे क्षेत्रीय समूह कहा जाएगा? जनजाति को, प्रजाति समूह को, भीड़ को या श्रमिक संघ को? बताइए किसे आप क्षेत्रीय समूह कह सकते हैं? तो जो ट्राइब है, जनजाति है, इसे आप क्षेत्रीय समूह कह सकते हैं। ए ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर दस आपका पूछा गया है, किसे अंतः समूह की विशेषता नहीं कह सकते हैं? बताइए किसे अंतः समूह की विशेषता नहीं कह सकते हैं? देखिए कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट यानी हितों में जो संघर्ष है, इसे आप अंतः समूह की विशेषता नहीं कह सकते हैं, ठीक है। डी ऑप्शन आपका राइट है। छोटा आकार, समूह कल्याण की भावना, हम की भावना, ठीक है, वी फीलिंग, ये सभी अंतः समूह की विशेषताएं होती हैं, लेकिन हितों में संघर्ष ये आपका अंतः समूह की विशेषता नहीं है, ठीक है। डी ऑप्शन आपका करेक्ट है। चलिए प्रश्न नंबर ग्यारह आपका क्या पूछा गया है, सामाजिक समूह को अंतः समूह और बाह्य समूह में किसने वर्गीकृत किया? तो आ, समनर ने, डब्ल्यू सी समनर ने, ठीक है, अंतः समूह और आपके बाह्य समूह में वर्गीकरण वर्गीकृत किया है, अंतः समूह और बाह्य समूह में, ठीक है, सामाजिक समूह को। बी ऑप्शन आपका राइट है।
प्रश्न नंबर बारह आपका पूछा गया है, निम्नांकित में से कौन द्वितीयक समूह की विशेषता नहीं है? पहले तो आप ये जान लीजिए द्वितीयक समूह की विशेषताएं कौन-कौन सी होती हैं। तो योजनाबद्ध रूप से निर्माण इसका होता है, बड़ा आकार होता है और अप्रत्यक्ष संबंध होता है। व्यक्तित्व संबंध यानी जो पर्सनल रिलेशनशिप है ये आपका द्वितीयक समूह की विशेषता नहीं है। सी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर तेरह आपका पूछा गया है, रॉबर्ट ब्रिफाल्ट के अनुसार परिवार का प्रारंभिक स्वरूप क्या था? तो रॉबर्ट ब्रिफाल्ट के अनुसार जो परिवार का प्रारंभिक रूप था यह आपका मातृसत्तात्मक परिवार था। ठीक है, बी ऑप्शन आपका राइट है। चलिए प्रश्न नंबर चौदह आपका पूछा गया है, पिता के भाई की पत्नी निम्न में से किस एक का उदाहरण है? बताइए, विवाह संबंधी स्वजन से, प्राथमिक स्वजन से या फिर समरक्त स्वजन से। यानी पिता के भाई की पत्नी यानी चाची किसका एक उदाहरण है? तो यह एक विवाह संबंधी स्वजन की उदाहरण है। ए ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर पंद्रह आपका पूछा गया, निम्नलिखित में से किसे द्वितीयक नातेदारी नहीं कहा जाएगा? द्वितीयक नातेदारी साले की पत्नी को नहीं कहा जाएगा। ए ऑप्शन आपका राइट है, इसको भी मैंने model paper में बताया था। चलिए प्रश्न नंबर सोलह आपका पूछा गया है, किनशिप एंड मैरिज पुस्तक के लेखक का नाम है। तो इस पुस्तक के लेखक का नाम है रॉबिन फॉक्स। ए ऑप्शन आपका राइट है, ये भी मैंने बताया था। चले प्रश्न नंबर सत्रह है आपका, निम्नलिखित में से विवाह का उद्देश्य है। विवाह का उद्देश्य क्या है? तो बच्चों के जन्म को वैध बनाना, परिवार की स्थापना, ठीक है, यौन संतुष्टि की संस्थात्मक पूर्ति, ये सभी डी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर अठारह आपका पूछा गया है, निम्नांकित में से विवाह है। विवाह एक समिति है, जनरीति है, नहीं, विवाह एक संस्था है। सी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर उन्नीस आपका पूछा गया है, वह कौन सी संस्था है जो बच्चों के जन्म को वैध बनाती है? तो जो विवाह होता है ये बच्चों के जन्म को वैध बनाती है। ऑप्शन नंबर ए राइट है आपका। प्रश्न नंबर बीस क्या पूछा गया है, निम्न में से किस समुदाय में बहुपत्नी विवाह का प्रचलन है? खस जनजाति में, गोंड जनजाति में, मुस्लिम समुदाय में, तो इन सभी में डी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर इक्कीस आपका पूछा गया, निम्नलिखित में से कौन आधुनिकीकरण की एक मुख्य विशेषता है? तो संस्थात्मक संस्तरण ये आपका आधुनिकीकरण का मुख्य विशेषता है। डी ऑप्शन आपका राइट है। ठीक है, चले इंस्टीट्यूशनल सॉरी इंस्टीट्यूशनल हायरार्की। ठीक है, चले प्रश्न नंबर बाईस आपका पूछा गया है, मॉडर्नाइजेशन ऑफ इंडियन ट्रेडिशन नामक पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो इस पुस्तक के लेखक हैं भैया योगेंद्र सिंह। सी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर तेईस आपका पूछा गया, किस समाजशास्त्री ने भारत में नातेदारी व्यवस्था का विस्तार से वर्णन किया? तो इरावती कर्वे ने। ठीक है, ये भारतीय समाजशास्त्री हैं। नातेदारी व्यवस्था को इन्होंने बहुत ही विस्तार पूर्वक बताया है। सी ऑप्शन आपका राइट है।
प्रश्न नंबर चौबीस क्या पूछा गया, कौन सा कथन संस्कृति की विशेषता के लिए सही नहीं है? तो देखें, प्रत्येक समाज की संस्कृति एक जैसी होती है, ठीक है, ये आपके संस्कृति की विशेषता के लिए सही नहीं है, सी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर पच्चीस क्या पूछा गया है, एक समाज के अंतर्गत मानव के पारस्परिक संबंधों का अध्ययन करने वाले विज्ञान का क्या नाम है? तो इसका नाम है समाजशास्त्र, sociology, सी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर छब्बीस आपका पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सी परिवार की विशेषता है? तो बताइए परिवार की विशेषता कौन सी है? तो देखिए सार्वभौमिकता, सीमित आकार और सामाजिक नियंत्रण, ये सभी क्या है, परिवार की विशेषताएं हैं। डी ऑप्शन आपका राइट है। चलिए, इस समय थोड़ा दिवाली का समय है, पटाखे वगैरह बच्चे जला रहे हैं तो थोड़ा मैनेज करेंगे आप सभी लोग। चलिए सत्ताईस नंबर प्रश्न है, सहभागी अवलोकन पद्धति का प्रयोग निम्नांकित में से किस सामाजिक विज्ञान के अंतर्गत सबसे अधिक किया गया? बताइए। बिल्कुल sociology के अंतर्गत, समाजशास्त्र के अंतर्गत, बी ऑप्शन आपका राइट है। समाजशास्त्र और एजुकेशन के अंतर्गत, लेकिन एजुकेशन आपका सेकंड नंबर पे है और दिया भी नहीं है। समाजशास्त्र आपका फर्स्ट है, ध्यान रखेंगे। प्रश्न नंबर अट्ठाईस आपका क्या पूछा गया, समाजशास्त्र सामाजिक व्यवस्था और प्रगति का विज्ञान है, निम्नलिखित में से यह किसका कथन है? यह कथन आगस्ट काम्टे का है, डी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर उनतीस क्या है, समाज सामाजिक संबंधों का जाल है, इस कथन से कौन संबंधित है? तो मैकाइवर और पेज, ए ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर तीस आपका पूछा गया, कौन सा कथन समाज की प्रकृति को सही रूप में दर्शाता है? तो समाज संघर्ष मिश्रित सहयोग है, ये जो है आपका समाज की प्रकृति को सही रूप में दर्शाता है, बी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर इकतीस आपका पूछा गया है, निम्नलिखित में से किसने प्राथमिक समूह की अवधारणा को प्रस्तुत किया है? प्राथमिक समूह की अवधारणा को चार्ल्स कूले ने, ठीक है, चार्ल्स कूले ने प्राथमिक समूह की अवधारणा को प्रस्तुत किया है, डी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर बत्तीस आपका पूछा गया है, किसने समाजशास्त्र को सामाजिक स्थिति शास्त्र एवं सामाजिक गति शास्त्र के रूप में वर्गीकृत किया? तो किसने किया है? आगस्ट काम्टे ने। ए ऑप्शन आपका राइट है प्रश्न नंबर बत्तीस का। प्रश्न नंबर तैंतीस आपका पूछा गया है, पुस्तक द सोशल ऑर्डर के लेखक हैं, तो इस पुस्तक के लेखक हैं रॉबर्ट ब्रिस्टीड, बी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर चौंतीस आपका पूछा गया है, सोशियोलॉजिकल इमेजिनेशन पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो इस पुस्तक को लिखने वाले W C C W Mills हैं, ठीक है, मिल्स, ध्यान रखेंगे, ए ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर पैंतीस पूछा गया है, समाज का सावयवी सिद्धांत दिया है थॉमस हॉब्स ने, जिगजैग रूसो ने, हर्बर्ट स्पेंसर ने या फिर मैकाइवर एवं पेज ने? बताइए समाज का सावयवी सिद्धांत किसने दिया है? समाज का सावयवी सिद्धांत हर्बर्ट स्पेंसर ने दिया है, सी ऑप्शन आपका राइट है।
प्रश्न नंबर छत्तीस पूछा गया है, किसने सर्वप्रथम बाह्य समूह शब्द का प्रयोग किया? बाह्य समूह शब्द का प्रयोग सबसे पहले किसने किया भैया बताइए? बिल्कुल समनर ने, सी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर सैंतीस आपका, लघु समुदाय की अवधारणा किसने दी है? लघु लघु समुदाय की जो अवधारणा है वो रॉबर्ट रेडफील्ड ने दी है, सी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर थर्टी एट क्या पूछा गया है, कौंत ने समाज के विज्ञान को यानी यानी ऑगस्ट काम्टे ने समाज के विज्ञान को कौन सा नाम दिया था जब तक उन्होंने sociology शब्द की रचना नहीं कर ली थी? तो देखिए जब तक जो ऑगस्ट काम्टे हैं ये समाज के विज्ञान को जब तक इन्होंने, सॉरी मैं फिर से पढ़ देता हूँ, ऑगस्ट काम्टे ने समाज के विज्ञान को कौन सा नाम दिया था जब तक उन्होंने sociology शब्द की रचना नहीं की थी? यानी sociology से पहले समाजशास्त्र का नाम क्या था? तो सोशल फिजिक्स था। ये ऑप्शन आपका राइट है। बाद में इन्होंने सोशल फिजिक्स का नाम बदलकर sociology रखा। ठीक है, चलें ध्यान रखिएगा, बहुत ही फेमस ये क्वेश्चन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। प्रश्न नंबर उनतालीस क्या है, प्योर sociology लिखी गई है। प्योर sociology पुस्तक लेस्टर एफ वार्ड के द्वारा लिखी गई है। ये ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर चालीस आपका क्या पूछा गया है, क्षैतिज समूह और उदग्र समूह का वर्गीकरण किया था। क्षैतिज समूह और उदग्र समूह का वर्गीकरण किसने किया? मिलर ने किया था। बी ऑप्शन आपका राइट है। उम्मीद है आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी, question paper अच्छा लगा होगा। प्लीज़ इस question paper को आगे जरूर शेयर करिएगा, ये आपकी जिम्मेदारी है, आपसे रिक्वेस्ट है। ठीक है, और भी मैं question paper, model paper, Mahasangram revision classes आपकी आने वाली हैं एग्जाम से पहले, तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि आप तीन साल जरूर जुड़े रहें मेरे साथ, first semester, second semester, third semester, fourth semester, fifth semester और सिक्स सेमेस्टर में। ठीक है, इसी तरीके से आपके बहुत ही शानदार तरीके से तैयारी कराई जाती है BA Semester Wala पे, लिखित और ऑब्जेक्टिव दोनों तरीके से। तो जल्दी मिलते हैं आपके नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।